दोस्तों क्या आप लोग ने कभी सोचा है कि हम लोग जिस मीरर में अपना चेहरा देखते हैं वो कौन से कलर का होता है आप लोग सोचेंगे कि आखिर कर मीरर का कौन सा कलर होता है वो तो सभी कलर को रिफलेक्ट करता है Firstly तो किसी भी चीज का color इस चीज से decide होता है कि वो कौन से color को reflect कर रहा है जैसे कि कोई चीज हमें red इसलिए दिखती है क्योंकि वो सभी color को absorb कर लेता है और सिर्फ red color को ही reflect करता है और अगर वो सारे color को reflect कर देता है तो वो white color का दिखता है तो आप लोग सोच रहे होंगे कि mirror तो सभी color को reflect करता है तो उसका color white होना चाहिए जैसा कि snow का होता है snow light को सभी direction में scatter करता है जिसके कारण वो हमें white दिखता है लेकिन mirror snow की तरह light को reflect नहीं करता है mirror जो होता है वो सभी light rays को same angle और direction में reflect करती है जिस direction से वो light rays आ रहे होते हैं जिसको हम लोग specular reflection भी करते हैं जिसके कारण वो उन सभी चीजों का image बना पाता है जो ठीक उसके सामने होता है mirror जो है वो 500 nanometer से लेकर के 570 nanometer के wavelength के light को बहुत ही अच्छे तरीके से reflect करता है और इस range के wavelength का light हम लोगों को green दिखता है और हम लोग इसको absorb कर सकते हैं अगर दो mirror को ठीक उसके आपने सामने रखा जाए जिसके कारण वो एक दुसरे का same image ही बार बार reflect करेगा जिसके कारण वो हमें green दिखने लगेगा झाल करेगा